अग्निपथ के agniveer और Dr Ambedkar. दोस्तों, रतनलाल बोल रहा हूं, काम की बात में आपका स्वागत है और पेश है AmbedkarNama. सरकार की सेना में भर्ती की अग्निपथ योजना विवादों में है और देश दो खेमों में लगातार बटा हुआ है। एक जो इसका समर्थन करते हैं, जिसमें कई सेना के अधिकारी खुल के सामने आ रहे हैं, उद्योगपति आ रहे हैं और सरकार के लोग। दूसरे विपक्ष नौजवान सड़कों पर हैं और लगातार प्रोटेस्ट उनका जारी रहा है और विपक्ष भी लगातार ताबड़तोड़ हमले बोल रहे हैं सरकार के इन नीतियों पर। तो ये इस एपिसोड में हम आपको बताने वाले हैं कि 1944 में आपको पता होगा कि सेकेंड वर्ल्ड वार चल रहा था और बहुत सारे लोगों की बहाली सेना में हुई थी और सेना से निकलने के बाद वो क्या करते, सरकार की क्या योजना थी, Dr Ambedkar का क्या भाषण था उन सैनिकों के लिए, यह जानना जरूरी है। इस वीडियो में मैं आपको यही बताने जा रहा हूं। लेकिन उससे पहले आइए, आनंद महिंद्रा ने कहा है कि उद्योग में उनको नौकरी मिलेंगी, उनको अवसर मिलेंगे और साथ ही जो असली योजना है वो योजना बीजेपी के वरिष्ठ नेता राष्ट्रीय महासचिव कैलाश विजयवर्गीय ने बताया है। पहले कैलाश विजयवर्गीय का वो वीडियो सुनिए।
मुझे अगर इस ऑफिस में, बीजेपी के ऑफिस में सिक्योरिटी रखना है तो मैं agniveer को प्राथमिकता दूंगा। मुझे अगर इस ऑफिस में, बीजेपी के ऑफिस में सिक्योरिटी रखना है तो मैं agniveer को प्राथमिकता दूंगा।
इसके बाद सुनिए आपके नेता संजय सिंह ने क्या प्रतिक्रिया दी है।
इनका बेटा पढ़ेगा अमेरिका में, वो बनेगा डॉक्टर इंजीनियर, वो बनेगा बड़ा अफसर, करोड़ों का पैकेज लेगा। और जो agniveer निकल कर आएगा चार साल देश की सेवा करके, वो भारतीय जनता पार्टी के दफ्तर में होमगार्ड, एक भा-, भारतीय जन-, जनता पार्टी के दफ्तर में सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी करेगा। यही तो मानसिकता है इनकी, यही तो मैं कह रहा हूं। मैं एक बात जरूर कर सकता हूं, कैलाश विजयवर्गीय अपने बेटे को भेजे, मैं अपने यहां, यहां नौकरी आठ दस हजार रुपए की दे दूंगा। एक, एक भाजपा के बेटे को हम अपने घर के सामने से, मैं खुद तो सिक्योरिटी गार्ड लेके नहीं चलता, लेकिन इस बयान के ऊपर मैं अपनी तनख्वाह से आठ दस हजार रुपए उसको एक भाजपा का नेता अपना भेज दे, मैं अपने घर के बाहर रख लूंगा उसको, उसको गार्ड की नौकरी दे दूंगा यहाँ पे, सिक्योरिटी गार्ड की।
कैसी बातें करते हो आप लोग, शर्म नहीं आती? उनको नाम दे रहे हो agniveer और उनसे काम कराओगे भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय की दरबानी। ये करने के लिए वो बने हैं। वो किसान का, गरीब का, मजदूर का बेटा वो तुम्हारे दफ्तर के बाहर सिक्योरिटी गार्ड की नौकरी करेगा और तुम्हारा बेटा अमेरिका में करोड़ों का पैकेज लेके घूमेगा। तो यही इनकी मानसिकता है जो मैं कह रहा था।
कांग्रेस नेता कन्हैया कुमार की प्रतिक्रिया सुनी।
कि मैं ऐसे परिवार से आता हूँ, हमारे परिवार में, रिश्तेदारी में 16 लोग आर्म फोर्सेज की नौकरी करते हैं। मैं ऐसे परिवार से आता हूँ जिसको शहीद का परिवार कहा जाता है। इंसर्जेंसी में हमारे एक भाई की शहादत हुई है, उन्होंने अपना सर्वोच्च बलिदान दिया है। और आप सबके चैनल पे भी मैं यही देख रहा हूँ कि सब लोग यही कह रहे हैं कि सबसे ज़्यादा हिंसा बिहार में भड़क रही है। मैं इस बिंदु पे आपसे कुछ बात करना चाहता हूँ। पहली बात तो ये कि हम लोग मार्केटिंग नहीं करना जानते हैं। हमको लगता है कि सेना का, देश के सर्वोच्च सम्मान का, ये मार्केटिंग करने का चीज़ नहीं है। लेकिन आप एक-एक मंत्रियों का बयान सुन करके देख लीजिए, जो लोग अग्निपथ योजना का फायदा गिना रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि कोई चीज वो बेचने की कोशिश कर रहे हैं। जैसे सेल्समैन की भाषा होती है ना, वाह मेगा बम-, बम्पर ऑफर चल रहा है, आपको 20 लाख रुपया भी मिल जाएगा, 4 साल में आप रिटायर भी हो जाएंगे, फिर आपको रिजर्वेशन भी मिल जाएगा। इस भाषा की मानसिकता को समझने का प्रयास कीजिए। ऐसा लगता है कि रेलवे स्टेशन के बाहर कोई चूहा मारने की दवा बेच रहा हो। साहब आप मंत्री हैं, आप सबसे पहले देश की जनता को यह बताइए कि इस योजना की जरूरत क्या है। हर साल जब पचास हजार से ज्यादा भर्तियां और नियमित भर्तियां, जिसमें टीए भी है, डीए भी है, पेंशन भी है, सेंट्रल स्कूल में एडमिशन का भी प्रावधान है, रेलवे का भी टिकट मिलेगा, हवाई जहाज का भी टिकट मिलेगा, और अगर सर्वोच्च बलिदान आप देते हैं, आपको शहादत होती है, तो आपके परिवार का भी ख्याल रखा जाएगा। इन तमाम बातों को छोड़ करके मंत्री कह रहे हैं कि आपको 20 लाख रुपया मिल जाएगा इस उम्र में। ये वही भाषा नहीं है कि प्रधानमंत्री जी बोले थे कि काला धन वापस आ जाएगा तो आपके खाते में 15 लाख रुपया मिल जाएगा। मिल गया क्या 15 लाख रुपया? जिस खाते में 15 लाख रुपया मिलने वाला था ना, उसी खाते में 20 लाख रुपया भी मिलेगा। इस मानसिकता को समझने की जरूरत है और इसीलिए हम लोग इस योजना की जरूरत पे सवाल उठा रहे हैं। जब देश में एक नियमित भर्ती प्रक्रिया है, 2014 में देश बना है, उससे पहले क्या आर्मी में लोग बहाल नहीं होते थे? क्या हमारे पास जो एक प्रक्रिया नहीं थी? उस प्रक्रिया को खत्म करने का कारण क्या है? तब सरकार के कुछ दावे बताए जा रहे हैं। दावा क्या है? दावा यह है कि हम चाहते हैं कि हमारे देश के नौजवानों को रोजगार मिले। ये तो आप चाह रहे हैं, ये आप वादा भी कर चुके हैं कि हर साल आप दो करोड़ नौकरी देंगे। उस दो करोड़ नौकरी को छोड़ करके पीएमओ ने अभी ट्वीट किया कि हम दस लाख रोजगार देंगे। साहब, अगर आप रोजगार देने के लिए सीरियस होते, 28 लाख पोस्ट जो हैं वो सिर्फ सेंट्रल गवर्नमेंट में भर रिक्त पड़ा हुआ है, और आप स्टेट गवर्नमेंट में जाकर के देख लीजिए, भर्तियां नहीं की जा रही है। हकीकत क्या है? हकीकत यह है कि ये असली बात देश की जनता से छुपाना चाहते हैं। असली बात क्या है? आप सब लोगों को याद है कि जब नोटबंदी की गई तो यह दावा किया गया कि इसके बाद नक्सलवाद समाप्त हो जाएगा, आतंकवाद समाप्त हो जाएगा। कल ही जो है एक सब इंस्पेक्टर की फिर से टारगेटिंग किलिंग की गई है। नक्सलवाद की घटनाएं हो रही हैं, आतंकवादी घटनाएं लगातार हो रही हैं। अगर नोटबंदी करने के बाद आतंकवाद समाप्त हो जाता तो पुलवामा की घटना कौन करके गया है? कैसे पुलवामा की घटना हुई है? तो ये दावा करते हैं। जब उस दावे का आप पड़ताल करेंगे तो आपके ऊपर ही आरोप लगाना शुरू कर देंगे। एक व्हाट्सएप मैसेज घूम रहा है जिसमें कहा जा रहा है कि जिस भी योजना का कांग्रेस विरोध कर रही हो, ऐसा आप मान लीजिए कि वो योजना सही है। कांग्रेस के विरोध करने से आप चलते हैं। आप सत्ता में बैठे हुए मोदी जी, आपके ऊपर देश की जनता ने भरोसा किया है। विपक्ष के भड़काने से लोग भड़क जाते, विपक्ष की कही हुई बात लोग मान लेते तो प्रधानमंत्री मोदी जी होते। इस देश के लोगों ने मोदी जी के ऊपर भरोसा किया। और मैं याद दिलाना चाहता हूं कि ये वही नौजवान हैं, ये उस वक्त हिंसा नहीं किए जब इनके माँ-बाप हजारों किलोमीटर पैदल चल करके अपने घर गए। ये वही नौजवान हैं, ये तब भी हिंसा नहीं किए जब उनके परिवार को ऑक्सीजन नहीं मिल रहा था और वो तरप तरप करके जान दे रहे थे। ये तब भी हिंसा नहीं किए जब आपने हर साल दो करोड़ नौकरी नहीं दी। मैं देश की सरकार से, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की तरफ से यह अपील करना चाहता हूं कि ये कोना कोना कौन कोना सोतली पुतोह कोना खेलना बंद कीजिए। आप हकीकत में बताइए कि रियलिटी क्या है। क्या आपने विपक्ष को पूछा? आपने विपक्ष को पूछा कि हम कोई योजना ला रहे हैं? आपने कोई पार्लियामेंट्री कमेटी की मीटिंग की? या आपने नौजवानों को पूछा कि हम आपका भलाई करना चाहते हैं किसानों की तरह, और नौजवान कहते हैं कि हमको ये भलाई नहीं चाहिए? इस मनोदशा को समझिए साहब। हम ऐसे गांव से आते हैं, ऐसे इलाके से आते हैं, कोई ऐसा साल नहीं गुजरता है साहब कि हमारे इलाके में कोई शहादत ना हुई हो।
हमारे इलाके में लोगों के पास महज नौकरी नहीं है सेना, हम जानते हैं इस बात को। जब किसी परिवार में किसी बच्चे को सेना की नौकरी मिलती है, पूरे इलाके में उनका सम्मान होता है। और दुख के साथ-साथ जब एक पार्थिव शरीर गांव आता है, आंखों में आंसू होने के बावजूद उस इलाके का सीना गर्व से चौड़ा हो जाता है कि हमारे बच्चे ने जो है देश के लिए सर्वोच्च सम्मान दिया है। सेना का सवाल देश की सुरक्षा का सवाल है, आप इसको मजाक मत बनाइए।
अजीत डोभाल आप जानते ही होंगे, उनकी प्रति, प्रतिक्रिया भी जानना जरूरी है।
The message to the youth is concerned, ये मैसेज बड़ा क्लियर होना चाहिए कि सेना में जो लोग जाते हैं वो केवल पैसे के लिए नहीं जाते, वो एक जज्बे के साथ जाते हैं। उनमें देश प्रेम होता है, उनके अंदर में राष्ट्र की भक्ति होती है, उनके अंदर में यौवन की शक्ति होती है। वो इसको इन्वेस्ट करते हैं अपने आप को और सोचते हैं हम देश के लिए क्या कर सकें। अगर वो भावना नहीं है तो आप इस करियर के लिए नहीं बने। इसमें केवल हम उन्हीं यूथ को चाहते हैं। आपकी ट्रेनिंग कितनी है, आपकी फिजिकल फिटनेस कितनी है, ये आवश्यक है, लेकिन इससे भी ज़्यादा आवश्यक है कि आपकी मानसिकता क्या है। तो अगर कोई भी ब-, म-, यूथ agniveer बनना चाहता है, और मेरा सारे यूथ को इस देश के से यही है, मेरा मैसेज यही है, पॉजिटिव हो, be positive, have faith, have faith in the nation, have faith in your leadership, have when you join the army and others, the leadership there, have faith in the society and have faith in yourself. That is the most important thing. Swami Vivekananda कहते थे, पुराना धर्म कहता था कि नास्तिक वो है जो ईश्वर पर विश्वास नहीं करता, नया धर्म ये कहता है कि नास्तिक वो है जो स्वयं पर विश्वास नहीं करता। अगर आपको अपने ऊपर विश्वास है तो आपकी फिजिकल फिटनेस, आपकी मेंटल फिटनेस, आपकी ट्रेनिंग, आपकी और आपकी आयु को देखते हुए आपके लिए सारी दुनिया पड़ी है। You can conquer the world, the whole world is for you.
Priyanka Gandhi Congress leader, सुनिए क्या कह रही हैं।
मंच पर उपस्थित कांग्रेस के सभी वरिष्ठ नेतागण, मीडिया के मेरे साथी, आज इस सत्याग्रह के मंच पर खड़े हुए मैं इस देश के नौजवानों को कुछ कहना चाहती हूँ। देखिए, आप इस देश का भविष्य हैं। आपसे बड़ा देशभक्त कोई नहीं है इस देश में। मैंने आप जैसे सैकड़ों बच्चे, बच्चों से बात की, आप जैसे सैकड़ों नौजवानों से बात की। जब मैं उत्तर प्रदेश के एक छोटे गांव में 4 बजे सुबह गिरफ्तार होने वाली थी, तब भी मैंने सड़क पर जब देखा तो मुझे 20-30 तुम जैसे नौजवान दिखे जो सुबह-सुबह 4 बजे आर्मी में भर्ती होने के लिए ट्रेन कर रहे थे, दौड़ लगा रहे थे।
ट्रैक्टरों पे बैठे हुए मैं ऐसे नौजवानों से मिली जिन्होंने मुझे कहा कि दीदी उम्मीद छूट गई है, खत्म हो गई है, सालों से हम भर्ती का इंतजार कर रहे थे, अब हम गन्ना बेचने जा रहे हैं। मैं आपसे कहना चाहती हूं कि आपका दर्द हम समझते हैं, पूरा देश समझ रहा है, पूरा देश देख रहा है, लेकिन आप ये मत भूलो कि ये देश आपका है, इस देश की संपत्ति आपकी है, इसे सुरक्षित रखना आपका कर्तव्य है। हम यहां सत्याग्रह पे बैठे हैं क्योंकि सत्याग्रह सत्य की लड़ाई अहिंसा द्वारा लड़ी गई, अहिंसा के जो मार्ग पर चलकर लड़ी गई, उस लड़ाई ने इस देश को आजाद किया, इस देश को आजाद करके आपको सौंपा ताकि आपका भविष्य बन पाए। तो मैं आपसे आग्रह करती हूं कि परिस्थितियों को समझिए, आपके आसपास क्या हो रहा है, सरकार कैसे चल रही है, देश में क्या हो रहा है, उसको गहराई से समझिए। जो किसान के आंदोलन थे क्यों किए गए, किसान क्यों जागे, क्यों सड़क पर आए? क्योंकि वो समझे कि खून पसीना वो बहाएं, मेहनत वो करें, लेकिन उस मेहनत की कमाई किसी और को दी जा रही थी। ये सरकार उनके लिए नहीं चल रही थी। इसी तरह से मैं आपसे आग्रह करती हूं कि समझिए, ये सरकार आपके लिए नहीं चल रही है। ये सरकार इस देश के गरीबों के लिए, इस देश के नवयुवकों के लिए, इस देश की महिलाओं के लिए, इस देश के, के एक एक देशवासी के लिए जो आज गरीब है, जो परेशान है, उसके लिए नहीं चल रही है ये सरकार। ये सरकार सिर्फ बड़े-बड़े उद्योगपतियों के लिए चल रही है। और ये जितनी भी स्कीमें हैं जो बार-बार आप पे थोपी जाती हैं, ये सोच समझ के किया जा रहा है। ये बात सही नहीं है साथियों कि बगैर सोचे समझे किया जा रहा है। ये सोच समझ के इसलिए किया जा रहा है क्योंकि ये सरकार का सिर्फ एक मकसद है, सत्ता में रहना। सिर्फ एक मकसद है और उस मकसद को निभाने के लिए कुछ भी कर डालेंगे। उस मकसद को निभाने के लिए वो बड़ी-बड़ी जो बड़े-बड़े सरकारी उद्योग थे, वो इन्होंने अपने उद्योगपति मित्रों को क्यों बेचे? आप बताइए क्यों बेचे? उसी मकसद को पूरा करने के लिए।
आपको रोजगार मिलता था वहां से, आपको उन उद्योगों से, छोटे उद्योगों से, छोटे व्यापार से भी रोजगार मिलता था जो तकरीबन आज बंद कर चुके हैं ये, क्योंकि इनकी नीतियों ने, नोटबंदी ने, तमाम नीतियों ने, जीएसटी ने उनको भी बंद कर दिया। और आज सेना जिसकी भर्ती में का सपना आप देखते हैं, आप अपनी देश की सुरक्षा का सपना देखते हैं, अपने भविष्य को मजबूत बनाने का सपना देखते हैं, आप ये सपना देखते हैं कि बड़े होकर आप माँ बाप को का देखभाल करेंगे, सरहद पर जाकर इस देश के लिए अपनी जान देंगे। आपसे बड़ा देशभक्त कोई नहीं है, मैं याद दिलाना चाहती हूं आपको। और मैं आपको कहना चाहती हूं कि जो नकली राष्ट्रवादी हैं और जो नकली देशभक्त हैं, आंख खोलकर उनको पहचानिए। आपके संघर्ष में पूरा देश आपके साथ है, पूरी कांग्रेस पार्टी आपके साथ है। आपने हरिवंश राय बच्चन जी का जिक्र किया, उस कविता की कुछ पंक्तियां हैं। कवि ने कहा है, वृक्ष हो भले खड़े घने, हो घने हो बड़े, एक पत्र छा मांग मत, मांग मत, मांग मत। वृक्ष हो भले खड़े, हो घने हो बड़े, एक पत्र छा भी मांग मत, मांग मत, मांग मत। तू न थकेगा कभी, तू न थमेगा कभी, तू न झुकेगा कभी, कर शपथ, कर शपथ, कर शपथ। इस कविता का नाम आपने एक ऐसी स्कीम को दे दिया है जो इस देश के नवयुवकों को मार डालेगा। ऐसी स्कीम को जो इस सेना, इस देश की सेना जो हमारी देश की सुरक्षा करती है, जिन, जिनके सारे तमाम जो यहाँ पे भी आप खड़े हैं, आप सरहद पर जाकर सुरक्षा करते हैं, ऐसी स्कीम है जो इस सेना को खत्म कर देगा। आप इस सरकार को पहचानिए, इस सरकार की नीयत को पहचानिए मेरे भाइयों, मेरी बहनों। लोकतांत्रिक तरह से शांतिपूर्वक अहिंसा सत्य के मार्ग पर चल के इस सरकार को खत्म कीजिए, इस सरकार को गिराइए। ये आपका मकसद होना चाहिए कि आपके देश में एक ऐसी सरकार बने जो सच्ची देशभक्ति दिखाए, जो देश की संपत्ति को सुरक्षित रखे, जो देश को आगे बढ़ाए, देश के गरीबों, नौजवानों को आगे बढ़ाए। इसीलिए इस मंच पर खड़े हुए मैं आपसे आग्रह करती हूं कि जो भी आप प्रदर्शन करें, आप शांतिपूर्वक करें, लेकिन आप रुके नहीं, आप थके नहीं। ये आपके अधिकार हैं, आपका देश है, इसको सुरक्षित रखने का कर्तव्य आपका है, इसके लोकतंत्र को सुरक्षित रखने का कर्तव्य आपका है। इस कर्तव्य को निभाने में कांग्रेस पार्टी का एक एक नेता, कांग्रेस पार्टी का एक एक कार्यकर्ता आपका साथ देगा। जय हिंद।
अरशद इकबाल कांग्रेस के नेता हैं, इनको भी सुनिए।
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों। दोस्तों, मैं अरशद इकबाल बाराबंकी से। जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के नेता agneepath scheme के फायदे बता रहे हैं, और आज मैं देख रहा था कि एक भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता ने तो हद कर दी। उन्होंने कहा कि हम अग्निवीरों को जब वो रिटायर हो जाएंगे दो साल चार साल के बाद, तो भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय में उनको गार्ड की नौकरी में प्राथमिकता देंगे।
मुझे अगर इस ऑफिस में, बीजेपी के ऑफिस में सिक्योरिटी रखना है तो मैं agniveer को प्राथमिकता दूंगा।
मैं उनसे कहना चाहूंगा कि उनको तुरंत माफी मांगनी चाहिए। ये युवाओं के सपनों का जो उन्होंने चकनाचूर किया है भारतीय जनता पार्टी की नीतियों ने, और उसका ये मजाक बना रहे हैं। ये पूरी सरकार जवाबदेह है, उनको माफी मांगनी चाहिए। कांग्रेस पार्टी का पूरा सपोर्ट युवाओं के साथ है। इस तरीके के शर्मनाक बयान भारतीय जनता पार्टी के नेता ही दे सकते हैं। इससे पहले किसानों के लिए उन्होंने कहा कि आतंकवादी हैं, बड़ी सी बड़ी सरकारें झुकी हैं और आपको भी झुकना पड़ेगा। ये स्कीम आपको वापस लेनी पड़ेगी। मैं आप सबसे, जो हमारे युवा हैं, मैं उनसे भी कहना चाहूंगा कि इस प्रॉपर्टी को, पब्लिक प्रॉपर्टी को, ट्रेनें, बसें, ये आपकी प्रॉपर्टी है, इसको नुकसान ना पहुंचाएं। सत्य अहिंसा पर चले। हमने बड़ी बड़ी सरकारों को झुकाया है, इस सरकार को भी हम झुकाएंगे। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय कांग्रेस, सत्यमेव जयते।
चलिए अब इस वीडियो को देखने के बाद मैं सीधे लिए चलता हूं Dr Ambedkar के उस भाषण पर जो उन्होंने 1944, 24 अगस्त 1944 को तकनीकी प्रशिक्षण योजना सलाहकार समिति के मीटिंग में उन्होंने जो भाषण दिया था। पहले इस समिति के बारे में बताऊं कि यह इस समिति का गठन केंद्र सरकार, यानी कि उस समय ब्रिटिश हुकूमत थी, केंद्र सरकार ने असैनिक उद्योगों की तकनीकी प्रशिक्षण योजनाओं की आवश्यकताओं पर विचार करने और समायोजन करने के लिए किया था। इसमें इंजीनियरिंग संघों के प्रतिनिधि, इंजीनियर्स के जो ऑर्गेनाइजेशन थे उनके representative, All India Organisation of Commerce, आपूर्ति विभाग, रेल बोर्ड और इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियर्स के प्रतिनिधि शामिल थे। बैठक 3 दिनों तक चली थी। ये भाषण बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि भारत सरकार ने अभी जो नीति लाई है agniveer की कि 4 साल में रिटायर हो जाएंगे, 4 साल वर्ल्ड वार भी चला था उस समय, आपको याद दिला दूं। लेकिन 4 साल रिटायरमेंट के बाद अब आगे सरकार ने सुधार किया है कि उनको असम राइफल्स और तमाम ऐसे, अ, जो पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं उनमें रिजर्वेशन मिलेगा। उसमें क्या एस सी एस टी का रिजर्वेशन है, उनमें और मिलेगा कि नहीं मिलेगा, ये जानना जरूरी है। उद्योगपति भी मैदान में आ गए हैं, इसलिए इस संदर्भ में Dr Ambedkar के विचार को सुनना और समझना बहुत जरूरी है। Dr Ambedkar ने जो कहा उनके हाइलाइट्स मैं आपको बता रहा हूं। उन्होंने वो कहा औपचारिक भाषण के बाद कि मैं यह बताने की आवश्यकता नहीं, मुझे यह बताने की आवश्यकता नहीं कि मैं इस समिति को कितना महत्व देता हूं। आप यहां हमारी तकनीकी प्रशिक्षण योजनाओं पर विचार करने के लिए एकत्र हुए हैं, जो सेना की तकनीकी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए तात्कालिक उपाय के रूप में शुरू की गई थी और उसने भारत में अर्धकुशल श्रम शक्ति में अभूतपूर्व वृद्धि की है। तकनीकी प्रशिक्षण के क्षेत्र में किए गए महत्वपूर्ण कार्य के संबंध में मैं अपने विचार आपको बता रहा हूं। मैं तकनीकी प्रशिक्षण कार्यक्रम के संबंध में आपको उसकी शुरुआत से लेकर अब तक की स्थिति के बारे में बताऊंगा। इसका आरंभ अब से साढ़े तीन साल पहले एक गंभीर बाधा, यानी द्वितीय विश्व युद्ध, एक गंभीर बाधा का सामना करने के लिए किया गया था और वह वह थी सेना में भर्ती के लिए आवश्यकता अनुसार तकनीकी कार्मिकों का अभाव। हमने एक साथ तीन हजार लोगों को प्रशिक्षित करने का लक्ष्य किया था, पर दो वर्षों के भीतर ही हमें यह संख्या अड़तालीस हजार बढ़ा देनी पड़ी, जिसके लिए तीन सौ चौरानवे प्रशिक्षण केंद्रों की आवश्यकता थी। 1942 के अंत तक हमने चौवन हजार प्रशिक्षित कर्मियों की सेना को पूर्ति की, आपूर्ति की। जून 1944 तक हमने पचहत्तर हजार लोगों को प्रशिक्षित किया। सरकार प्रशिक्षित कर रही थी, याद रखिएगा, प्रशिक्षित किया, जिसमें से तिरसठ हजार ने रक्षा सेवाओं की तकनीकी शाखाओं में काम करना शुरू कर दिया। तीन हजार व्यक्ति आयुध निर्माण की फैक्ट्रियों में चले गए। मुझे विश्वास है कि आप, मुझे विश्वास है कि आप इस बात से सहमत होंगे कि इस अवधि के लिए यह कोई कम उपलब्धि नहीं है। अब युद्ध समाप्त होने को है और सेना में तकनीकी प्रशिक्षण की मांग घट जाएगी। युद्ध की समाप्ति पर जो स्थिति उत्पन्न होगी उसको ध्यान में रखते हुए दो प्रश्न उठते हैं। पहला सवाल यह है कि प्रशिक्षित लोगों का क्या होगा जो सेना में भर्ती हो गए हैं, परंतु जिन्हें शीघ्र ही सेना से छुट्टी दे दी जाएगी और रोजगार की तलाश में रहेंगे। दूसरा प्रश्न है कि हम तकनीकी प्रशिक्षण योजना का क्या करें।
आगे Dr Ambedkar ने कहा भाषण में कि कुछ व्यक्तियों ने यह धारणा बना ली है कि सरकार ने तकनीकी प्रशिक्षण कार्यक्रम को समाप्त करने का फैसला कर लिया। यह बात बिल्कुल गलत है। यह सही है कि सरकार सरकार ने कुछ प्रशिक्षण केंद्र बंद कर दिए हैं। हमारे यहाँ 170 प्रशिक्षण केंद्र हैं जिसकी क्षमता बत्तीस हजार लोगों को प्रशिक्षित करने की, जबकि 1942 में प्रशिक्षण केंद्रों की संख्या चार सौ थी और उसकी क्षमता पैंतालीस हजार लोगों को ट्रेनिंग देने की थी। तो कहते हैं कि इसे कई कारण है, जो कमी हुई है ट्रेनिंग सेंटर में, इसके कई कारण हैं, जिनमें से दो बहुत प्रमुख हैं। पहला यह कि सेना में मांग घट गई है और दूसरा है छोटे केंद्रों पर आने वाला भारी खर्चा। लेकिन इससे यह संकेत नहीं मिलते कि सरकार तकनीकी प्रशिक्षण कार्यक्रम को खत्म करना चाहती है। यदि सरकार का ऐसा इरादा होता तो वह समिति का गठन ही नहीं करती। देश के विकास की ऐसी कोई योजनाएँ सफल नहीं हो सकती। सुनिएगा गौर से, देश के विकास की ऐसी कोई योजनाएँ सफल नहीं हो सकती जिनमें तकनीकी और वैज्ञानिक प्रशिक्षण का प्रावधान न हो। यह मशीनी युग है। युद्ध के बाद संघर्ष में वही देश जीवित रह सकता है और अपनी जनता के जीवन स्तर को ऊपर उठा सकता है जहाँ तकनीकी और वैज्ञानिक प्रशिक्षण शिखर पर हो। नोट कीजिएगा, जहाँ तकनीकी और वैज्ञानिक प्रशिक्षण शिखर पर हो। भारत सरकार इस स्थिति से अनभिज्ञ नहीं है और वह देखेगा कि तकनीकी प्रशिक्षण योजना न केवल चलाई जाए बल्कि वह देश की शिक्षा प्रणाली का एक स्थायी अंग बन जाए। अब आगे Dr Ambedkar उद्योग के बारे में बोलते हैं कि उद्योग, उद्योगपतियों का और उद्योग इंडस्ट्री का क्या इसमें भूमिका होगी। कहते हैं कि सरकार का यह उद्देश्य तो है, पर योजना की सफलता इस संभावना पर निर्भर करती है कि इन प्रशिक्षितों, जो ट्रेंड लोग हैं, उनको रोजगार मिले। यदि ट्रेनिंग प्राप्त करने के पश्चात लोगों को रोजगार नहीं मिलेगा तो तकनीकी प्रशिक्षण योजना विफल समझी जानी चाहिए। इस प्रश्न का उत्तर उद्योग, उद्योग का उन लोगों, उन लोगों के प्रति रवैये पर निर्भर करता है जो इन केंद्रों से प्रशिक्षण पाकर निकलते हैं। यदि उद्योग उन्हें रोजगार नहीं देता है तो तकनीकी प्रशिक्षण की कोई परवाह नहीं करेगा और प्रशिक्षण केंद्र बंद करने होंगे। इस परिणाम से तभी बचा जा सकता है जब असैनिक उद्योग, नॉन मिलिट्री इंडस्ट्री, इन ट्रेंड लोगों को खपाने में रुचि दिखाए।
आगे उन्होंने कहा कि 6000 अतिरिक्त प्रशिक्षितों में से असैनिक उद्योगों ने केवल 3000 को काम दिया है। दरअसल वे अनट्रेंड लोगों को रखना चाहते हैं क्योंकि वे समझते हैं कि वे नौकरी के दौरान या ट्रेनिंग के रूप में कुशलता और प्रशिक्षण प्राप्त कर लेंगे। हमारे प्रशिक्षण केंद्रों से प्रशिक्षण पाए लोगों को नौकरी देने में उद्योगों की अनिच्छा के कई कारण हैं। मुझे शिकायत मिली है कि हमारा प्रशिक्षण अपर्याप्त है। सैनिक असैनिक उद्योग उद्योगपतियों का बल इस बात पर होता है कि उनके कार्मिक कार्मिक की दक्षता उच्च स्तर की हो या हाईली ट्रेंड हो, अपेक्षाकृत उसके जो हमारे केंद्रों से प्राप्त होती। इसमें कोई शक नहीं शक नहीं कि हमारा प्रशिक्षण युद्ध के दबाव में हुआ था। आठ महीने के भीतर प्रशिक्षण देना, जिसके पूर्व पाँच साल लगते थे, पाँच साल की ट्रेनिंग आठ महीने में करना ये बहुत मुश्किल आ, काम था। अब उद्योग में महेंद्र जो कह रहे हैं वो क्या नौकरी देंगे ये तो उन्होंने बताया नहीं है, आनंद महिंद्रा। लेकिन यहाँ पे सरकार जो ट्रेंड की थी जिन टेक्निकल स्टाफ को आर्मी के लिए, उसको सरकारी ट्रेंड थे और उनको कहा जा रहा था कि ट्रेनिंग को जिस काम के लायक है उस काम में लगाया जाए। यहाँ तो सिर्फ फौज की ट्रेनिंग होगी चार साल, तो वहां पे कौन से काम में लगाएंगे कैलाश विजयवर्गीय ने साहब आपको बता दिया। चलिए आगे बढ़ते। आगे Dr Ambedkar ने कहा कि फिर भी मुझे विश्वास है कि असैनिक उद्योगों की आवश्यकताओं को देखते हुए यह जरूरी नहीं कि प्रशिक्षण की अवधि पांच वर्ष की ही हो। उद्योगों का दायित्व बताते हुए, इंडस्ट्रियलिस्ट का क्या दायित्व है बताते हुए उन्होंने कहा कि तकनीकी प्रशिक्षण कार्यक्रम के अनुसार जो प्रशिक्षण दिया जाता है, यदि उसको और विशेषता प्रदान कर दी जाए तो असैनिक उद्योगों द्वारा ऐसे प्रशिक्षित लोगों को स्वीकार किया जाना चाहिए। बहरहाल मैं यह स्वीकार करने के लिए तैयार हूं कि हमारे प्रशिक्षण में दोष है। मैं किसी भी प्रकार के तर्कसंगत परिवर्तन के लिए तैयार हूं जिससे प्रशिक्षित लोगों को उद्योगों में लिया जा सके, परंतु जब तक उद्योग हमारे प्रशिक्षितों को खपाने के लिए तैयार नहीं होते तब तक इस देश में तकनीकी प्रशिक्षण की सेवा की सफलता की आशा नहीं की जा सकती। इसलिए उद्योगों को यह समझना चाहिए कि उन, उनके कंधों पर एक बड़ा दायित्व है। आगे उन्होंने कहा कि महानुभाव, आपको उद्योग की आवश्यकता का मुझसे अधिक ज्ञान है। मैं तो इतना ही कह सकता हूं कि यदि यह योजना को सफल बनाना है तो इसके लिए उद्योगों और श्रमिकों का सहयोग चाहिए। अब हम समय बर्बाद न करें, वरना हम पाएंगे कि हमने युद्ध तो जीत लिया पर शांति खो दी।
आगे कहा उन्होंने कि जैसा कि मैंने पहले ही कहा, हमारे सामने दो विचारणीय प्रश्न हैं। उन प्रशिक्षित लोगों को रोजगार दिलाना जो युद्ध के बाद सेना से हटा दिए जाएंगे, और उन प्रशिक्षुओं के लिए रोजगार दिलाना जो प्रशिक्षण का निर्धारित कार्यक्रम पूरा कर रहे हैं। दूसरा, युद्ध के बाद औद्योगिक पुनर्निर्माण के परिप्रेक्ष्य में तकनीकी प्रशिक्षण की योजना में संशोधन करना। ये दो प्रमुख कार्य बताए थे। और यहां यह स्मरण करना जरूरी है कि सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद चूंकि एक, एक, अ, क्राइसिस की स्थिति थी, तो शॉर्ट टर्म चार साल के लिए लोगों को अपॉइंट किया गया था और ये स्पष्ट था कि चार साल बाद हट जाएंगे। लेकिन अभी 2022 में कौन सी ऐसी आपात स्थिति है कि चार साल की नौकरी देने की योजना सरकार बना रही है? ये दोनों के अंतर को आपको समझना पड़ेगा, हम सबको समझना पड़ेगा। आगे इन दोनों के बारे में आगे कहते हैं dr Ambedkar कि इन दोनों अलग-अलग प्रश्नों को हमें अलग-अलग ढंग से हल करना है। इसलिए हमने इसे बेहतर समझा है कि हम दो चरणों में काम करें। दूसरे चरण के लिए प्रासंगिक प्रश्न है अपने तकनीकी प्रशिक्षण कार्यक्रम को असैनिक उद्योगों के लिए पूर्णतः अनुकूल बनाने के लिए बनाने के लिए इसमें हमें कौन से परिवर्तन करने चाहिए। इसके लिए दीर्घकालीन नीति की आवश्यकता है जिससे कि युद्ध के बाद देश में उद्योगों के विकास के लिए तकनीकी कार्मिक उपलब्ध कराए जा सके, टेक्निकल जो स्टाफ है उपलब्ध कराए जा सके। आगे कह रहे हैं कुशल कर्मचारियों के बारे में अब dr Ambedkar, पहले चरण के लिए हमें जिस प्रासंगिक समस्या पर विचार करना है वह है हमारे उन हजारों प्रशिक्षित कर्मचारियों को पुनर्रोजगार देना जिन्हें इन प्रशिक्षण केंद्रों से प्रशिक्षण दिया गया, ट्रेनिंग दी गई, और जो सेना में कार्य कर रहे हैं तथा जिन्हें युद्ध के बाद शीघ्र ही वहां से हटा दिया जाएगा। हमारी आशा है कि उद्योगों को उन्हें खपाने में कठिनाई नहीं होगी, विशेषकर इस संदर्भ में कि हमें विश्वास है कि युद्ध की समाप्ति के बाद असैनिक उद्योगों का विस्तार होगा और इसके फलस्वरूप तकनीकी प्रशिक्षित कर्मचारियों की मांग, टेक्निकल स्टाफ की मांग बढ़ेगी। आगे dr Ambedkar ने कहा कि हमारे सामने तात्कालिक समस्या यह है, उन्हें शांतिकालीन औद्योगिक ढांचों में किस प्रकार खपाया जाए। हम इन कठिनाइयों का जायजा लेना चाहते हैं और उसका सामना करने के लिए हमें पहले से ही कार्यक्रम बनाना होगा। इसमें सफलता प्राप्त करने के लिए हमें यह देखना है कि हमारे राष्ट्रीय पाठ्यक्रम में क्या परिवर्तन, परिवर्धन और संशोधन जरूरी है।
मौजूदा उद्योगों में स्वीकार्य होने के लिए हमें अपने ट्रेनीज को, प्रशिक्षुओं के लिए कौन से सहायक पाठ्यक्रम जो, जोड़ने होंगे। हमारे इस विचार विमर्श से यह निश्चित हो जा सकेगा कि अगले चरण में किस प्रकार की प्रगति की जाए। दोनों चरणों में गहरा संबंध है और दूसरा चरण पहले से कम महत्व का नहीं। कंक्लूडिंग रिमार्क्स में Dr. Ambedkar कहते हैं कि समापन से पूर्व मैं यह कहना चाहूंगा कि यह बात कितनी महत्वपूर्ण है कि यदि हमें देश का भविष्य उज्जवल बनाना है तो हमारे पास कुशल कर्मचारियों की काफी संख्या होनी चाहिए। सरकार उद्योगपतियों और श्रमिकों के त्रिपक्षीय सहयोग से सहयोग से ही तकनीकी प्रशिक्षण कार्यक्रम की सुदृढ़ता के से सफल होने की आशा की जा सकती है। मैं उद्योगपतियों और नियोक्ताओं से, एम्प्लॉयर से विशेष आग्रह करता हूं कि सरकार द्वारा शुरू की गई तकनीकी प्रशिक्षण योजना को चलाए रखने के लिए आपके विशेष ज्ञान और अनुभव से अधिक आपके सहयोग की आवश्यकता है। सरकार ट्रेनिंग दे रही थी, अब यहां सरकार सब कुछ बेच रही है पूरा निजी कंपनियों को। ये अंतर समझना जरूरी है। अंत में Dr. Ambedkar कहते हैं कि अंत में एक बार कहना चाहता हूं कि क्या उन प्रशिक्षित व्यक्तियों के भाग्य में बेरोजगारी ही लिखी है जो बहुत जल्दी ही असैनिक स्थिति में लौट आएंगे? मतलब सेना से हटाने के बाद क्या बेरोजगारी लिखी है? क्या यही उनकी सेवा का फल होगा जो उन्होंने जोखिम उठाकर की है? मुझे आशा है कि हम उन्हें निराश नहीं करेंगे। यदि हम उनकी अनदेखी करेंगे, बहुत बढ़िया लाइन है, पूरा सुनिएगा, यदि हम उनकी अनदेखी कर देंगे तो वे उद्योगों में असंतोष फैलाने वाले सक्रिय तत्व बन जाएंगे। यदि युद्ध के पश्चात उन्हें असैनिक क्षेत्रों में समुचित रूप से खपा लिया जाता है तो वे उद्योगों की स्थिरता में सहायक होंगे। वे नागरिकों उद्योगों में वैसा ही अनुशासन दिखाएंगे जैसा उन्होंने सेना में दिखाया। अब यह आप बताएं कि उन्हें असैनिक उद्योगों में नया काम देने के लिए क्या उपाय किए जाएं। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि आपकी सलाह के लिए सरकार ने न केवल आपकी आभारी होगी, बल्कि जो परामर्श तार्किक और व्यवहारिक पाया जाएगा उसे सरकार लागू भी करेगी। सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न उन्होंने उठाया कि अगर इनको नौकरी नहीं मिली, क्या सारे जो चार साल बाद निकलेंगे सारे को नौकरी मिलेगी इंडस्ट्री में?
और पैरामिलिट्री फोर्सेस में। अगर नहीं मिलेगी तो Dr Ambedkar कह रहे हैं कि वो असंतोष फैलाने वाले सक्रिय तत्व यानी बदमाश बन जाएंगे। शुक्रिया दोस्तों, ये नया एक्सपेरिमेंट था AmbedkarNama के लिए। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर लिखिएगा और शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया, jay bhim. और रेफरेंस बता देता हूं, अगर इसको पढ़ना चाहते हैं तो इंग्लिश के वॉल्यूम 18 में जाएं, पेज नंबर 181 से 87 तक ये मिलेगा उनका भाषण। और हिंदी देखना चाहते हैं तो वॉल्यूम 18 में पेज नंबर 168 से 174 तक आप जाकर इसको देख सकते हैं। शुक्रिया, कैसा लगा कमेंट लिखना ना भूलें। शुक्रिया, jay bhim.